नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9, मैं हूं संदीप ग्रोवर और हमारे खास वीकली शो कंपनीनामा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कंपनीनामा एक ऐसा शो है जिसमें हम आपको कॉर्पोरेट्स और स्टार्टअप से जुड़ी पूरे कारोबारी हफ्ते की बड़ी खबरों और साथ ही विवादों से जुड़ी खबरों के बारे में बताते हैं। तो कॉर्पोरेट से जुड़ी बड़ी खबरों के साथ आइए आज के एपिसोड की शुरुआत करते हैं और पहली खबर की ओर बढ़ते हैं। पहली खबर, पिछले वीकेंड पर ऐसी खबरें थी कि Bharti Airtel के चेयरमैन सुनील भारती मित्तल की Paytm में हिस्सेदारी खरीदने के लिए बातचीत चल रही है। इस हिस्सा खरीद के बाद एयरटेल पेमेंट्स बैंक के कारोबार को Paytm पेमेंट्स बैंक के साथ मिला दिया जाएगा और सौदा शेयर स्वैप के जरिए होगा। यही नहीं, खबर यह भी थी कि सुनील भारती मित्तल Paytm के दूसरे शेयरधारकों के साथ भी हिस्सा खरीद के लिए बातचीत कर रहे हैं। 27 फरवरी यानी सोमवार को जब यह खबर आई तो Paytm का शेयर दिन के दौरान काफी उछला था और करीब डेढ़ फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। पर मंगलवार को सुनील भारती मित्तल ने कंफर्म किया कि उनकी Paytm के साथ हिस्सा खरीद के लिए कोई बातचीत नहीं चल रही है। इससे 28 फरवरी को शेयर इंट्राडे में नौ फीसदी गिरने के बाद आखिर में साढ़े पांच फीसदी की गिरावट के साथ बंद हुआ था। साथ ही दूसरी खबर में जैक मा के समर्थन वाले एंट ग्रुप की Paytm में हिस्सा घटाने की योजना है। दरअसल 13 फरवरी को पूरे हुए शेयर बायबैक के बाद एंट ग्रुप की Paytm में हिस्सेदारी बढ़ गई है और इसे कम करने के लिए कई तरह के विकल्पों पर विचार किया जा रहा है। दिसंबर 2022 तक एंट ग्रुप के पास Paytm का चौबीस पॉइंट आठ छह फीसदी हिस्सा था, जो बायबैक के बाद बढ़कर पच्चीस फीसदी के पार चला गया है। दूसरी खबर, कर्ज के तले दबी टेलीकॉम कंपनी VodafoneIdea को लेकर इस हफ्ते दो खबर आई हैं। पहली ये कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशंस यानी डीओटी से कंपनी की ओर से तीसरी तिमाही की बकाया रकम के पेमेंट से जुड़े प्रस्तावित प्लान को जल्द मंजूरी मिल सकती है। कंपनी ने लाइसेंस फी और स्पेक्ट्रम यूसेज चार्जेस से जुड़ी बकाया रकम को ब्याज समेत चुकाने का प्रस्ताव रखा है, पर धीरे-धीरे यानी चरणों में। दरअसल कंपनी ने अभी तक केवल दस फीसदी रकम का ही भुगतान किया है और बकाया रकम के भुगतान के लिए सरकार ने कंपनी से एक तारीख मांगी थी। 27 फरवरी को VodafoneIdea का शेयर पौने एक फीसदी गिरकर बंद हुआ था। दूसरी खबर यह है कि कंपनी ने एटीसी टेलीकॉम इंफ्रा को 1200 करोड़ रुपए के ऑप्शनली कन्वर्टिबल डिबेंचर्स यानी ओसीडीज अलॉट करने की मंजूरी दे दी है। 28 फरवरी को Vi का शेयर करीब डेढ़ फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। तीसरी खबर की ओर चलते हैं। Edelweiss Financial सर्विसेज के वेल्थ मैनेजमेंट कारोबार के डीमर्जर से बनी कंपनी नुवावा वेल्थ मैनेजमेंट की शेयर बाजार में लिस्टिंग का रास्ता साफ हो गया है। दरअसल Edelweiss के शेयरधारकों ने कंपनी के वेल्थ मैनेजमेंट कारोबार के डीमर्जर को मंजूरी दे दी है। 2020 में पीएजी ने Edelweiss के वेल्थ मैनेजमेंट कारोबार में निवेश किया था। इसके बाद कंपनी ने वेल्थ मैनेजमेंट कारोबार के डीमर्जर और लिस्टिंग की घोषणा की थी। इस डीमर्जर के बाद Nuvama wealth management Edelweiss financial के शेयरधारकों को करीब एक करोड़ पांच लाख शेयर अलॉट करेगी। इस तरह Edelweiss Financial की नुवावा वेल्थ में चौदह फीसदी, पीएजी की छप्पन फीसदी और Edelweiss के शेयरधारकों की तीस फीसदी हिस्सेदारी होगी। 27 फरवरी को Edelweiss Financial का शेयर दो फीसदी की गिरावट के साथ बंद हुआ था। चौथी खबर, मुरुगप्पा ग्रुप की company Tube Investments of India की EV subsidiary TI clean mobility में PE firm Multiples Alternate Asset Management और कुछ अन्य निवेशकों ने मिलकर 1200 करोड़ रुपए का निवेश किया है। टीआई क्लीन मोबिलिटी का अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल कारोबार के लिए 2024 तक कुल 3000 करोड़ रुपए जुटाने का प्लान है और मल्टीपल्स पीई से जुटाई गई रकम उसी योजना का ही हिस्सा है। ये कंपनी अपना passenger three wheeler electric vehicle पहले ही दिखा चुकी है और अपनी सब्सिडरी कंपनियों के जरिए इलेक्ट्रिक ट्रैक्टर्स और इलेक्ट्रिक हैवी कमर्शियल व्हीकल्स के डिजाइन और डेवलपमेंट पर फोकस कर रही है। 27 फरवरी को Tube Investments का शेयर साढ़े तीन फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। पांचवी खबर, फार्मा कंपनी Dr Reddy's ने ऑस्ट्रेलिया की मेन फार्मा के यूएस के जेनरिक प्रिस्क्रिप्शन प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को साढ़े दस करोड़ डॉलर या आठ सौ इकसठ करोड़ रुपए की रकम में खरीदने के लिए करार किया है। इसमें 9 करोड़ डॉलर का अपफ्रंट पेमेंट होगा और डेढ़ करोड़ डॉलर का कंटिंजेंट पेमेंट भी शामिल है। मेन फार्मा के यूएस के पोर्टफोलियो में करीब 45 कमर्शियल प्रोडक्ट्स, 4 पाइपलाइन प्रोडक्ट्स और वुमेन्स हेल्थ पर फोकस करने वाले कई सारे जेनरिक प्रोडक्ट्स समेत 40 अप्रूव्ड नॉन मार्केटेड प्रोडक्ट्स शामिल हैं। इस डील से सीमित कंपटीशन वाले प्रोडक्ट्स के जरिए Dr Reddy's के US retail prescription pharma business की पकड़ और मजबूत होती हुई दिखेगी। 27 फरवरी को Dr Reddy's का शेयर करीब पौने दो फीसदी गिरकर बंद हुआ था। छठी खबर का रुख कर लेते हैं। दुनिया की तीसरी और देश की दूसरी सबसे बड़ी मोटरसाइकिल बनाने वाली कंपनी Bajaj Auto मार्च में अपने एक्सपोर्ट फोकस प्लांट से मोटरसाइकिल और थ्री व्हीलर उत्पादन में बड़ी या 25 फीसदी तक की कटौती कर सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि कंपनी के सबसे बड़े मार्केट नाइजीरिया में कारोबार को लेकर काफी अनिश्चितता है। जानकारों के मुताबिक वित्त वर्ष 2023 के पहले नौ महीनों में 3.38 लाख के औसत मासिक उत्पादन के मुकाबले मार्च 2023 में करीब ढाई लाख से 2.7 लाख यूनिट्स का उत्पादन हो सकता है। 27 फरवरी को Bajaj Auto का शेयर जब यह खबर आई पांच फीसदी से ज्यादा की कमजोरी के साथ बंद हुआ था। हालांकि Bajaj Auto ने मार्च में उत्पादन कटौती की खबरों का खंडन कर दिया है। सातवीं खबर, नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल यानी एनसीएलटी की मुंबई बेंच ने एफएमसीजी कंपनी Jyothy Labs की subsidiary company Jyothy Fabricare services के साथ मर्जर को मंजूरी दे दी है। Jyothy Labs fabric care, dish washing, personal care और हाउस होल्ड इंसेक्टिसाइड्स प्रोडक्ट्स बनाने और बेचने के कारोबार में है और सितंबर 2022 में कंपनी के बोर्ड ने ज्योति फैब्रिक केयर सर्विसेज के कारोबार को खुद के साथ जोड़ने को मंजूरी दी थी। Jyothy Labs के मैनेजमेंट के मुताबिक दोनों कंपनियां एक जैसे कारोबार में हैं और म्यूचुअल बेनिफिट के लिए इन दोनों को मिलाया जा सकता है। यही नहीं, इस मर्जर से खर्चों में कमी होगी और कई तरह के रिसोर्सेज का ऑप्टिमल यूटिलाइजेशन हो सकेगा। 28 फरवरी को खबर आने के बाद Jyothy Labs का शेयर कमजोर बाजार में भी साढ़े तीन फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। आठवीं खबर, लो कॉस्ट एयरलाइन SpiceJet ने अपने कर्ज में कमी करने में एक बड़ी सफलता हासिल की है। दरअसल SpiceJet के सबसे बड़े लेसर कार्लाइल एविएशन ने अपनी बकाया रकम के बदले में SpiceJet में हिस्सेदारी ले ली है। कार्लाइल ने करीब 10 करोड़ डॉलर की बकाया रकम के बदले साढ़े सात फीसदी इक्विटी हिस्सा और कंपलसरीली कन्वर्टेबल डिबेंचर्स यानी सीसीडीज लेने को सहमति दे दी है। अड़तालीस रुपए प्रति शेयर के भाव पर कार्लाइल एविएशन को करीब तीन करोड़ डॉलर के फ्रेश शेयर यानी नए शेयर जारी किए जाएंगे और इस तरह कार्लाइल को कंपनी का साढ़े सात फीसदी हिस्सा मिलेगा, जिससे SpiceJet की वैल्यूएशन करीब ग्यारह हजार करोड़ रुपए आंकी गई है। यही नहीं, SpiceJet अपने कार्गो बिजनेस स्पाइस एक्सप्रेस के साढ़े छह करोड़ डॉलर के सीसीडीज को कार्लाइल को ट्रांसफर करेगी। इन सीसीडीज को भविष्य में बारह हजार चार सौ बाईस करोड़ रुपए के वैल्यूएशन पर शेयरों में तब्दील किया जाएगा। इसके अलावा क्यूआईबीज को शेयर जारी कर दो हजार पाँच सौ करोड़ रुपए तक की रकम जुटाने के लिए भी शेयरधारकों से मंजूरी मांगी जाएगी। अट्ठाईस फरवरी को SpiceJet का शेयर पौने सात फीसदी की गिरावट के साथ बंद हुआ था, क्योंकि बाजार का अनुमान था कि कार्लाइल को पांच फीसदी हिस्सा ही दिया जाएगा। नौवीं खबर, इस साल मोबाइल की दरें और महंगी होने की आशंका बढ़ गई है। दरअसल देश की दूसरी सबसे बड़ी टेलीकॉम कंपनी एयरटेल के चेयरमैन सुनील भारती मित्तल ने कहा है कि टेलीकॉम कारोबार में निवेश पर रिटर्न बहुत कम है। ऐसे में दो हज़ार तेईस के मध्य तक टेलीकॉम दरों में एक बार फिर से बढ़ोतरी हो सकती है। सुनील मित्तल ने कहा कि कंपनी की बैलेंस शीट मजबूत है और पूंजी जुटाने की जरूरत नहीं है, पर टेलीकॉम कारोबार में निवेश पर रिटर्न में बदलाव की जरूरत है। इसके अलावा एयरटेल के फाइव जी ग्राहकों की संख्या एक करोड़ के पार निकल गई है। मार्च दो हज़ार चौबीस के अंत तक कंपनी की देश भर में हर शहर और ग्रामीण इलाकों तक भी फाइव जी सेवाओं को पहुंचाने की योजना है। अट्ठाईस फरवरी को Bharti Airtel का शेयर एक फीसदी से ज्यादा की गिरावट के साथ बंद हुआ था। दसवीं खबर, गुड़गांव की लॉजिस्टिक्स कंपनी Delhivery में बुधवार यानी एक मार्च को सॉफ्ट बैंक ने ब्लॉक डील के जरिए अपनी तीन पॉइंट आठ पांच फीसदी हिस्सेदारी बेच दी है। तीन सौ चालीस रुपए अस्सी पैसे के दाम पर दो पॉइंट आठ करोड़ शेयर बेचकर सॉफ्ट बैंक को इस हिस्सा बिक्री से नौ सौ चौवन करोड़ रुपए की रकम मिली है। आपको बता दें कि सॉफ्ट बैंक इस कंपनी का सबसे बड़ा पब्लिक शेयर धारक है और दिसंबर दो हज़ार बाईस के अंत तक इसके पास कंपनी की कुल अठारह पॉइंट चार दो फीसदी हिस्सेदारी थी। अक्टूबर दो हज़ार अठारह में सॉफ्ट बैंक ने Delhivery में बाईस फीसदी से ज्यादा हिस्सेदारी खरीदी थी। एक मार्च को जब यह खबर आई तो Delhivery का शेयर सवा एक फीसदी की बढ़त के साथ तीन सौ अड़तालीस रुपए के स्तर पर बंद हुआ था, जबकि मई दो हज़ार बाईस में कंपनी ने आईपीओ के जरिए चार सौ सतासी रुपए के इशू प्राइस पर अपने शेयर बेचे थे। ग्यारहवीं खबर, पावर ट्रेडिंग के कारोबार से जुड़ी सरकारी कंपनी PTC India में कंट्रोलिंग यानी पचास फीसदी से ज्यादा हिस्सेदारी खरीदने के लिए चार कंपनियों ने बोली जमा की है। इन चार कंपनियों में Tata Power, जेएसडब्ल्यू एनर्जी, ग्रीनको और टॉरेंट ग्रुप शामिल हैं। माना जा रहा था कि अदानी समूह भी इस कंपनी के लिए बोली लगाएगा, पर Adani Power जिसके जरिए ये बोली लगाई जानी थी उसने बोली ना लगाने का फैसला लिया है। इस फैसले के बारे में हमने आपको पिछले एपिसोड में बताया भी था। आपको बता दें कि PTC India में चार सरकारी कंपनियों एनटीपीसी, एनएचपीसी, पीएफसी और पावर ग्रिड के पास करीब चार चार फीसदी हिस्सेदारी है, जबकि LIC और डीवीसी यानी दामोदर वैली कॉरपोरेशन इस कंपनी के अन्य शेयरधारक हैं। एक मार्च को PTC India का शेयर पांच फीसदी के ऊपरी सर्किट पर और Tata Power का शेयर करीब एक फीसदी की बढ़त के साथ बंद हुआ था। बारहवीं खबर, भारतीय जीवन बीमा निगम यानी LIC के शेयर में इस हफ्ते अच्छी रिकवरी देखने को मिली है, लेकिन सोमवार तक कंपनी के शेयर में लगातार गिरावट देखने को मिली थी और सोमवार यानी 27 फरवरी को शेयर ने रिकॉर्ड निचले स्तर को छुआ है। सोमवार को शेयर ने पांच सौ छियासठ रुपए का लो बनाया था, जो अब तक का सबसे निचला स्तर है। माना जा रहा है कि अदानी ग्रुप के शेयरों में LIC के निवेश में हुए घाटे की वजह से LIC के शेयर में कमजोरी देखने को मिली थी। बीते पांच दिन में LIC के शेयर में पांच सौ छियासठ रुपए के रिसेंट लो से करीब सात फीसदी की रिकवरी देखने को मिल चुकी है। तेरहवीं खबर, Bajaj Finserv को मार्केट रेगुलेटर SEBI से म्यूचुअल फंड कारोबार लॉन्च करने की मंजूरी मिल गई है। Bajaj Finserv asset management limited यानी B F A M L mutual fund कारोबार की इन्वेस्टमेंट मैनेजर होगी और गणेश मोहन, जो कि पिछले आठ साल से Bajaj Finserv के साथ कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी के ग्रुप हेड के तौर पर बने हुए हैं, वो सीईओ के पद के साथ एएमसी का नेतृत्व करेंगे। वैसे तो Bajaj Finserv का प्रोडक्ट पोर्टफोलियो पहले ही काफी डाइवर्सिफाइड है, पर इसमें म्यूचुअल फंड से जुड़ने से कंपनी अब अपने ग्राहकों को full range of financial services offer कर पाएगी। दो मार्च को जब यह खबर आई तो Bajaj Finserv का शेयर मामूली गिरावट के साथ बंद हुआ था। चौदहवीं खबर, टाटा समूह की एफएमसीजी कारोबार से जुड़ी कंपनी Tata Consumer की Bisleri में हिस्सा खरीदने से जुड़ी बातचीत रुक गई है और वजह है वैल्यूएशन को लेकर दोनों कंपनियों में सहमति ना बन पाना। देश की सबसे बड़ी पैकेज वाटर कंपनियों में से एक Bisleri को यह डील एक अरब डॉलर से ज्यादा की रकम में होने की उम्मीद थी, पर दोनों कंपनियों के बीच मतभेद होने से बातचीत अटक गई है। हालांकि Tata Consumer का कहना है कि Bisleri के साथ बातचीत अभी जारी है। एपिसोड नंबर उनचास में हमने आपको खबर दी थी कि करीब सात हजार करोड़ रुपए की राशि में यह सौदा होने जा रहा है। Bisleri के मालिक रमेश चौहान बयासी साल के हैं और स्वास्थ्य से जुड़ी दिक्कतों के अलावा उनका कोई उत्तराधिकारी भी नहीं है, जिस वजह से वो ये डील करना चाहते हैं। वहीं Tata Consumer का एफएमसीजी सेक्टर की टॉप तीन कंपनियों में शामिल होने का लक्ष्य है। फिलहाल Tata Consumer हिमालयन ब्रांड के साथ साथ टाटा कॉपर प्लस वाटर और टाटा ग्लूको प्लस के तहत पैकेज मिनरल वाटर बेचती है। करीब बत्तीस फीसदी मार्केट शेयर वाली Bisleri के अधिग्रहण से Tata Consumer इस सेगमेंट में नंबर वन कंपनी बन जाएगी। एक मार्च को Tata Consumer का शेयर करीब एक चौथाई फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। पंद्रहवीं खबर, देश का सबसे बड़ा बैंक SBI निजी क्षेत्र के बैंक YES Bank में अपनी हिस्सेदारी घटाने पर विचार कर सकता है। दरअसल 6 मार्च यानी अगले सोमवार को SBI की इस हिस्सेदारी का तीन साल का लॉक इन खत्म हो रहा है, जो कि आरबीआई ने रीस्ट्रक्चरिंग प्रक्रिया के तहत लगाया था। मार्च 2020 में YES Bank की रीस्ट्रक्चरिंग प्रक्रिया के तहत SBI ने शुरुआत में उनचास फीसदी हिस्सा खरीदा था और दिसंबर 2022 तक SBI की YES Bank में छब्बीस पॉइंट एक चार फीसदी हिस्सेदारी थी और अभी भी इस बैंक में सबसे बड़ा शेयरधारक है, क्योंकि रीस्ट्रक्चरिंग स्कीम के तहत कुल हिस्सेदारी के पचहत्तर फीसदी को तीन साल तक होल्ड किए जाना था। तीन मार्च को YES Bank का शेयर करीब पौने चार फीसदी गिरकर और SBI का शेयर करीब पांच फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था।
तो ये थी बीते कारोबारी हफ्ते की कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी बड़ी सुर्खियां। लेकिन अब रुख करते हैं कॉर्पोरेट जगत की ऐसी खबरों का जिनमें कोई ना कोई विवाद जुड़ा हुआ है ऑन द रडार के जरिए। और पहली खबर की ओर बढ़ते हैं। देश की दो बड़ी एयरलाइंस IndiGo और गो फर्स्ट के 50 से ज्यादा विमान जमीन पर रुके खड़े हैं और वजह है इन विमानों में लगे प्रैट एंड विटनी के इंजन से जुड़ी दिक्कतें। पिछले साल फरवरी में शुरू हुए रूस यूक्रेन युद्ध के चलते दुनिया भर में अभी भी सप्लाई चेन से जुड़ी दिक्कतें बरकरार हैं। वहीं प्रैट एंड विटनी के इंजन से जुड़ी दिक्कतें भी काफी समय से चल ही रही हैं। यही कारण है कि एयरलाइन कंपनियां विमानों की वेट लीजिंग समेत कई सारे विकल्पों पर विचार कर रही हैं ताकि दिक्कतें दूर हो सकें। 27 फरवरी को IndiGo का शेयर करीब पौने एक फीसदी की गिरावट के साथ बंद हुआ था। दूसरी खबर, दिवालिया कानून के तहत चल रही Reliance Capital के कर्ज रेजोल्यूशन से जुड़ी प्रक्रिया ने एक बहुत ही दिलचस्प मोड़ ले लिया है। गुरुवार यानी 2 मार्च को एनसीएलएटी ने Reliance Capital के लेंडर्स को ई ऑक्शन का दूसरा राउंड करवाने की मंजूरी दे दी है। पिछले मंगलवार को एनसीएलएटी ने लेंडर्स की अर्जी पर फैसला सुरक्षित रख लिया था, जैसा हमने आपको पिछले एपिसोड में बताया भी था। Reliance Capital के लेंडर्स ने ई ऑक्शन के दूसरे राउंड की बोलियां मंगवाने की मांग की थी और एनसीएलटी के फैसले को चुनौती दी थी। एनसीएलटी ने ई ऑक्शन के तहत दूसरे राउंड की बोलियां मंगवाने की मांग को दिवालिया कानून के नियमों के खिलाफ बताया था। इस मामले में Reliance Capital के सीओसी ने दलील दी थी कि दिवालिया, दिवालिया कानून के नियमों के तहत वैल्यू मैक्सिमाइजेशन यानी अधिकतम रकम की रिकवरी की ऑब्जेक्टिव है, जिसके तहत सीओसी कितनी भी बार मोलतोल और बातचीत करने के लिए फ्री है और एनसीएलएटी भी सीओसी के इस दलील से सहमत नजर आ रहा है। तो कुल मिला के ये कहा जा सकता है कि एनसीएलटी यानी दिवालिया कानून के तहत जो नियम बने हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है और पैसों की रिकवरी जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 2 मार्च को Reliance Capital का शेयर ये फैसला जब आया था पांच फीसदी के ऊपरी सर्किट पर जाके बंद हुआ था। तीसरी खबर, नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल यानी एनसीएलटी ने Big FM रेडियो चलाने वाले कंपनी रिलायंस ब्रॉडकास्ट के खिलाफ दिवालिया प्रक्रिया शुरू करने की मंजूरी दे दी है। एनसीएलटी ने आईडीबीआई ट्रस्टीशिप सर्विसेज की अर्जी के चलते यह फैसला लिया है, जो कि एलएनटी इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट के बिहाफ पर दी गई थी। इस अर्जी में एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की बकाया रकम का भुगतान ना किए जाने की शिकायत की गई थी। आपको बता दें कि एलएनटी इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट ने रिलायंस ब्रॉडकास्ट नेटवर्क के 200 करोड़ रुपए के नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स यानी एनसीडीज को सब्सक्राइब किया था, जो कि तीन चरणों में लॉन्च किए गए थे। चौथी खबर, अगले कुछ हफ्तों में Vedanta के 200 करोड़ डॉलर जुटाने से पहले कंपनी के शेयर में जोरदार गिरावट देखने को मिली है। 28 फरवरी यानी मंगलवार को एक समय कंपनी का शेयर 9% से ज्यादा भी लुढ़क गया था। दरअसल एसएंडपी ग्लोबल रेटिंग्स ने कंपनी के बढ़ते कर्ज को लेकर एक रिपोर्ट जारी की है, जिसके मुताबिक सिर्फ जून तक के कर्ज भुगतान के लिए कंपनी को 50 करोड़ डॉलर की जरूरत होगी और अगर कंपनी रकम जुटाने या जिंक एसेट्स में हिस्सा बेचने में असफल रहती है तो कंपनी की रेटिंग में तेज गिरावट देखने को मिलेगी। हालांकि मंगलवार को कंपनी ने बयान जारी कर कहा कि कंपनी के पास अप्रैल तक मैच्योर होने वाले कर्ज और अगले वित्त वर्ष की पहली तिमाही तक के कर्ज के भुगतान के लिए पर्याप्त रकम पहले से मौजूद है। यही नहीं, कंपनी के डिफॉल्ट होने का भी कोई सवाल नहीं उठता है। 28 फरवरी को जब यह खबर आई तो Vedanta का शेयर पौने सात फीसदी की बड़ी गिरावट के साथ बंद हुआ था और दिन के दौरान शेयर ने दो सौ इकसठ रुपए पचानवे पैसे का लोच हुआ था, जो कि पांच महीने का निचला स्तर है।
पांचवी खबर, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी एनएसई ने जी एंटरटेनमेंट को एफएनओ की सूची से बाहर करने के अपने फैसले को वापस ले लिया है। इस फैसले के बाद 28 फरवरी को जी एंटरटेनमेंट के मई महीने के एफएनओ कॉन्ट्रैक्ट्स भी उपलब्ध करवा दिए गए हैं। दरअसल एनएसई ने यह फैसला एनसीएलएटी की ओर से एनसीएलटी के आदेश पर रोक लगाने के चलते लिया है। पिछले एपिसोड में हमने आपको बताया था कि 22 फरवरी को एनसीएलटी ने एस्सेल समूह की दो कंपनियों जी एंटरटेनमेंट और सिटी नेटवर्क्स के खिलाफ दिवालिया प्रक्रिया शुरू करने की मंजूरी दे दी है। एनसीएलटी ने इंडसइंड बैंक की अर्जी के चलते यह फैसला लिया था। इंडसइंड बैंक ने अपनी अर्जी में यह शिकायत की थी कि सिटी नेटवर्क्स ने बैंक के लिए बैंक से लिए गए तिरासी करोड़ रुपए के लोन पर डिफॉल्ट कर दिया है और इस लोन के लिए जी एंटरटेनमेंट ने गारंटी दी थी, इसीलिए दोनों कंपनियों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था। 28 फरवरी को जी एंटरटेनमेंट का शेयर सवा छह फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। छठी खबर, इस सोमवार यानी 27 फरवरी को दिल्ली हाईकोर्ट ने केंद्र सरकार से दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन यानी DMRC की संपत्तियों की कुर्की के प्रस्ताव पर अपना रुख साफ करने के लिए कहा है। संपत्तियों की कुर्की का इस्तेमाल रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर की subsidiary Delhi airport metro express यानी DAMEPL को 4,520 करोड़ रुपए के आर्बिट्रेशन अवार्ड के भुगतान के लिए किया जाएगा। एपिसोड नंबर उनसाठ में हमने आपको बताया था कि दिल्ली हाईकोर्ट ने DMRC को DAMEPL को भुगतान करने के लिए आखिरी मौका दिया है। दिल्ली में एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन ऑपरेट करने वाली कंपनी DAMEPL ने 11 मई 2017 को DMRC के खिलाफ आर्बिट्रेशन से जुड़ा मामला जीता था। अब तक भुगतान ना होने पर DAMEPL की अर्जी पर सुनवाई करते हुए दिल्ली हाईकोर्ट ने केंद्र सरकार को 2 मार्च तक फैसला लेने का समय दिया है। 28 फरवरी को Reliance Infra का शेयर ढाई फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। सातवीं खबर, मार्केट रेगुलेटर SEBI ने Axis mutual fund front running मामले में 21 एंटिटीज पर शेयर बाजार में कामकाज से रोक लगा दी है। इन 21 एंटिटीज में एएमसी के पूर्व चीफ डीलर वीरेश जोशी के अलावा 20 अन्य एंटिटीज भी शामिल हैं। SEBI के मुताबिक इन एंटिटीज ने अपने ट्रेडिंग एक्टिविटीज के जरिए मिलकर 30.56 करोड़ रुपए का गलत मुनाफा कमाया है, जिसे जब्त किए जाने का निर्देश जारी किया गया है। साथ ही दूसरी खबर में 1 मार्च को Axis Bank ने सिटी बैंक के घरेलू कंज्यूमर कारोबार को खरीदने की डील पूरी कर ली है। पर अच्छी बात यह है कि मार्च 2022 में डील की घोषणा के समय तय 12,325 करोड़ रुपए के बजाय 11,603 करोड़ रुपए की रकम में यह डील पूरी की गई है। इस डील में सिटी बैंक के भारत के क्रेडिट कार्ड्स, पर्सनल लोन्स और वेल्थ मैनेजमेंट कारोबार शामिल हैं और Axis Bank को इससे 30 लाख नए ग्राहक मिलेंगे। 1 मार्च को Axis Bank का शेयर करीब ढाई फीसदी की मजबूती के साथ बंद हुआ था। आठवीं खबर, कर्ज के बोझ में दबी कंपनी Future Retail लिमिटेड बैंकों को अपना रिवाइवल प्लान सौंपने में असफल रही है, जिसके बाद बैंक तय करेंगे कि कंपनी के साथ अब क्या करना है। माना जा रहा है कि अब आईबीसी यानी दिवालिया प्रक्रिया के जरिए बैंक Future Retail को दिया कर्ज वसूलेंगे। Future Retail के लिए 20 फरवरी तक बीडर्स को अपना रिवाइवल प्लान सौंपना था, लेकिन कंपनी के रिवाइवल में किसी ने भी दिलचस्पी नहीं दिखाई है। 1 मार्च को फ्यूचर, Future Retail का शेयर करीब साढ़े तीन फीसदी की बढ़त के साथ बंद हुआ था।
नौवीं खबर, Srei Group की दोनों कंपनियों के लिए NARCL के रेजोल्यूशन प्लान को मंजूरी देने से पहले एनसीएलटी ऑथम इन्वेस्टमेंट की अर्जी पर विचार करेगा। दरअसल मंगलवार यानी 28 फरवरी को दाखिल अर्जी में ऑथम इन्वेस्टमेंट ने एनसीएलटी से मांग की है कि Srei Group की दोनों कंपनियों के एडमिनिस्ट्रेटर को NARCL यानी बैड बैंक को एलओआई जारी करने से रोक लगाई जाए। ऑथम के मुताबिक उसके रेजोल्यूशन प्लान पर फैसला लेने के लिए इस्तेमाल किया गया वैल्यूएशन मैट्रिक्स गलत है और इसमें संशोधन की मांग भी की गई है। साथ ही ऑथम ने अपडेटेड वैल्यूएशन मैट्रिक्स के साथ लेंडर्स को वोटिंग करने के लिए 14 दिन के एक्सटेंशन की भी मांग की है। एपिसोड नंबर इकसठ में हमने आपको बताया था कि NARCL यानी बैड बैंक ने 5,555 करोड़ रुपए की एनपीवी में Srei Group की दोनों कंपनियों की बोली जीत ली है, जिसके पक्ष में नवासी पॉइंट दो फीसदी क्रेडिटर्स ने वोटिंग की थी। इसके अलावा ऑथम इन्वेस्टमेंट की 5,526 करोड़ रुपए की दूसरी सबसे ऊंची बोली के पक्ष में चौरासी पॉइंट आठ छह फीसदी लेंडर्स ने वोटिंग की थी। NARCL के रेजोल्यूशन प्लान को एनसीएलटी से मंजूरी मिलना अभी बाकी है। दसवीं खबर, online food delivery company Zomato के सीईओ और को फाउंडर दीपिंदर गोयल ने Urban Company के बोर्ड से इस्तीफा दे दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दीपिंदर गोयल ने यह इस्तीफा इसलिए दिया है क्योंकि Zomato के मालिकाना अधिकार वाली ब्लिंकिट अब खुद होम सर्विस कैटेगरी में उतरने की तैयारी कर रही है। आपको बता दें कि ब्लिंकिट गुरुग्राम की कंपनी शेफकार्ट के जरिए होम शेफ सर्विसेज देने की शुरुआत पहले ही कर चुकी है। दरअसल ब्लिंकिट और Zomato इस कदम के बाद Urban Company की डायरेक्ट कंपेटिटर बन जाएंगी। Urban Company के बोर्ड में दीपिंदर गोयल को पिछले साल मार्च में डायरेक्टर नियुक्त किया गया था। 2 मार्च को जब यह खबर आई तो Zomato का शेयर करीब एक फीसदी गिरकर बंद हुआ था। ग्यारहवीं खबर, मार्केट रेगुलेटर SEBI ने अरशद वारसी, उनकी पत्नी मारिया गोरेटी और साधना ब्रॉडकास्ट के प्रमोटर समेत कुल 31 एंटिटीज के सिक्योरिटी मार्केट में कारोबार पर बैन लगा दिया है। YouTube चैनल पर निवेशकों को कंपनी के शेयर खरीदने का सुझाव देने वाले भ्रामक वीडियो डालने के मामले में SEBI ने यह कदम उठाया है। दरअसल मीडिया कंपनी साधना ब्रॉडकास्ट के शेयरों के प्राइस में हेराफेरी की जा रही थी, जिससे मैनेजमेंट और नॉन प्रमोटर शेयरधारकों ने बढ़े हुए प्राइस पर शेयर बेचकर मुनाफा कमाया है। कंपनी ने जिन प्रमोटर्स पर बैन लगाया गया है उनमें श्रेया गुप्ता, गौरव गुप्ता, सौरभ गुप्ता, पूजा अग्रवाल और वरुण एम शामिल हैं। इसके अलावा SEBI ने इन इकाइयों को हुए इकतालीस पॉइंट आठ पांच करोड़ रुपए के गैर कानूनी लाभ को भी जब्त करने का आदेश दिया है। SEBI के मुताबिक इस मामले में अरशद वारसी ने उनतीस पॉइंट चार तीन लाख रुपए का फायदा कमाया, जबकि उनकी पत्नी को सैंतीस पॉइंट पांच छह लाख रुपए का फायदा हुआ है। चलिए, तो ये थी कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी इस हफ्ते की तमाम बड़ी खबरें। आइए बात करते हैं स्टार्टअप स्पेस की स्टार्टअप अपडेट में और पहली खबर की ओर चलते हैं। पहली खबर, होटल एग्रीगेटर OYO ने आईपीओ के लिए दोबारा अर्जी डालने से पहले अपने मैनेजमेंट में बड़े बदलाव की घोषणा की है। OYO को उम्मीद है कि वित्त वर्ष 2023 की दूसरी छमाही में एक करोड़ रुपए का अबिड्डा यानी कामकाजी मुनाफा रहेगा, क्योंकि कंपनी ने वित्त वर्ष 2023 की पहली छमाही में तिरसठ करोड़ रुपए का अबिड्डा दर्ज किया था। पूरे साल के लिए कंपनी का एडजस्टेड अबिड्डा 245 करोड़ रुपए रहने की उम्मीद है। इसलिए 2013 में कामकाज शुरू करने के बाद कंपनी पहली बार सालाना आधार पर मुनाफा दर्ज करेगी। दूसरी खबर, एडटेक यूनिकॉर्न PhysicsWallah ने e learning platform Utkarsh classes के साथ जेवी बनाने की घोषणा की है। इस जेवी के जरिए स्टूडेंट्स को कई प्रकार की कैटेगरीज में एकेडमिक ट्रेनिंग और कोर्सेज ऑफर किए जाएंगे। दोनों कंपनियों की एक दूसरे की कोर्स स्ट्रेंथ्स का फायदा लेते हुए सभी तरह के एग्जाम्स के लिए वैल्यू एडेड एजुकेशन मुहैया करवाने के साथ साथ न्यू एग्जाम कैटेगरीज में मिलकर एंट्री लेने की भी योजना है। तीसरी खबर, देश के लीडिंग स्टार्टअप्स मिलकर गूगल के खिलाफ सीसीआई के पास जाने समेत कई तरह के कानूनी विकल्पों पर विचार कर रहे हैं। दरअसल ये सारे स्टार्टअप्स गूगल के यूजर चॉइस बिलिंग सिस्टम को चुनौती देना चाहते हैं और इनका मानना है कि इस सिस्टम के जरिए गूगल ने सीसीआई के फैसले का उल्लंघन किया है। आपको बता दें कि गूगल ने कहा है कि अगर कोई यूजर किसी और बिलिंग सिस्टम से पेमेंट करता है तो भी वो फीस में केवल चार फीसदी की ही कमी करेगी। यानी कि अगर ये स्टार्टअप्स गूगल की किसी सर्विस का इस्तेमाल नहीं भी करते हैं तो भी ऐप डेवलपर्स को जबरन 11 से 26 फीसदी की कमीशन देनी ही होगी। चौथी खबर, फिनटेक स्टार्टअप कैश फ्री पेमेंट ने one click checkout company ZebPay का 100 फीसदी हिस्सा खरीदने की घोषणा की है। इस अधिग्रहण से कैश फ्री को डी टू सी ब्रांड्स के लिए ऑफरिंग बढ़ाने में मदद मिलेगी। गौरतलब है कि यह अधिग्रहण की घोषणा तब हुई है जब इस कंपनी को पेमेंट गेटवे सर्विसेज के लिए नए ग्राहक जोड़ने से रोक लगाई गई है और आरबीआई ने कैश फ्री के साथ साथ इसकी प्रतिद्वंदी कंपनी रेजर पे को फ्रेश ऑडिट करवाने के लिए कहा है। आपको बता दें कि कैश फ्री की ओर से ये दूसरा अधिग्रहण है। इससे पहले 2021 में कंपनी ने यूएई की पेमेंट सोल्यूशन मुहैया करवाने वाली कंपनी टेलर को डेढ़ करोड़ डॉलर में खरीदा था। पांचवी खबर, बेंगलुरु के फिनटेक यूनिकॉर्न रेजर पे ने वित्त वर्ष 2022 में 7.3 करोड़ रुपए का मुनाफा दर्ज किया है। कारोबार में मजबूत ग्रोथ के चलते पिछले साल यानी वित्त वर्ष 2021 में 6.1 करोड़ रुपए की तुलना में मुनाफा 20 फीसदी बढ़ा है। वित्त वर्ष 2022 के दौरान इस स्टार्टअप की आय 841.2 करोड़ रुपए से छिहत्तर फीसदी बढ़कर चौदह सौ इक्यासी करोड़ रुपए पर रही है। रेजर पे की आय का बड़ा हिस्सा पेमेंट कमीशन फीस से आता है, जो कारोबारियों को ऑनलाइन पेमेंट सर्विसेज मुहैया करवाने से मिलती है। हालांकि वित्त वर्ष 2022 के दौरान इस स्टार्टअप के अबिड्डा मार्जिन तीन फीसदी से घटकर दो पॉइंट छह दो फीसदी पर रहे हैं। इसी के साथ बीते कारोबारी हफ्ते का कॉर्पोरेट और स्टार्टअप जगत का पूरा अपडेट हमने आपके सामने रख दिया है। उम्मीद है आपको कंपनीनामा का आज का एपिसोड पसंद आया होगा और ये सारी खबरें आपके काम की होंगी। आपको हमारा आज का शो कैसा लगा, अपना फीडबैक, अपनी राय हमारे साथ नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करिए, क्योंकि आपके फीडबैक से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है और ये भी पता चलता है कि आपकी पसंद क्या है। तो मिलते हैं आपसे अगले हफ्ते नई खबरों के साथ कंपनीनामा के अगले एपिसोड में। तब तक आप देखते रहिए Money9. नमस्कार।